हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के महत्वपूर्ण वायरल प्रश्न को देखेंगे। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्जाम में जो आज हम प्रश्न करवाने वाले हैं, इन्हीं प्रश्नों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में हूबहू प्रश्न आएंगे। फ्रेंड्स, इन सब प्रश्नों को आप ध्यान से देखें और समझें। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि इन सभी प्रश्नों को हम सरल भाषा में और ट्रिक के माध्यम से आप सभी को प्रश्न को हल करना सिखाएंगे। फ्रेंड्स, यदि आप वीडियो अंत तक देखते हैं तो आपको मैथ में किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं रह जाएगा और कम समय में आप प्रश्नों को आप हल करना आसानी से सीख जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला प्रश्न है कि संख्याओं दो, तीन, चार, छः, सात, ग्यारह, नौ, पंद्रह, सोलह और बीस की माध्यिका होगी। यहाँ पे आपका ऑप्शन है। देखिए फ्रेंड्स, इसको आप ट्रिक के माध्यम से कैसे हल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, जब इस प्रकार का आपका एक आंकड़ा दे और उसमें आपका माध्यिका पूछे तो इसमें पहले इस सीरीज को आप आरोही या अवरोही क्रम में लिख लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इसको बढ़ते हुए क्रम में लिखते हैं। देखिए यहाँ पे पहले लिखेंगे दो, दो से बड़ा है तीन, तीन से बड़ा चार, चार से बड़ा देखिए यहाँ पे पाँच नहीं तो छः होगा, छः से बड़ा सात है, सात से बड़ा नौ है, देखिए नौ हो गया, नौ से बड़ा आपके क्या है ग्यारह है, ग्यारह से बड़ा देख लीजिए फ्रेंड्स, ग्यारह से बड़ा पंद्रह इसमें है और पंद्रह से बड़ा आपका सोलह है और सोलह से बड़ा बीस है। ठीक है, इस तरह आप एक बढ़ते हुए क्रम में संख्याओं को लिख लीजिएगा। लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स, आपको माध्यिका ज्ञात करना है तो आप बीच की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए गिनेंगे संख्या एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस गो है तो आप चार संख्या इधर छोड़ दीजिए और चार संख्या इधर छोड़ दीजिए। ठीक है, देखिए चार चार छोड़ दी, बीच में क्या आ रहा है, दो संख्या आपकी आ रही है। अब क्या करना है फ्रेंड, माध्यिका ज्ञात करना है तो इन दोनों को जोड़ दीजिए, सात और नौ कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, सोलह होगा। ठीक है, सोलह में अब क्या कीजिए, दो का सिर्फ भाग दीजिए। देखिए दो आठ है सोलह, आपका जो ये आठ आ रहा है यही आपकी क्या हो जाएगी, माध्यिका हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, कितना सिंपल भाषा में हमने निकाल के आपको बताया, ट्रिक के माध्यम से आप कैसे निकाल सकते हैं माध्यिका। यहाँ पे देखिए ऑप्शन इसका सही जवाब है आठ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप ट्रिक के माध्यम से माध्यिका निकालना सीख गए। यदि ऑप्शन वाला में आता है फ्रेंड्स, बहुविकल्पी आता है, तो आप जैसे बता रहे उसी तरह आप हल कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, आपको जिस प्रश्न का आंसर पहले से आ रहा है इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ठीक है, जिससे आप जान जाएंगे कितना प्रश्न आपका सही हो रहा है और कितना प्रश्न आपका गलत हो रहा है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, आज आपका अगला सवाल है कि आंकड़ों जैसे तीन दिया, चार दिया, छः, यक्स का माध्य पाँच है तो यक्स का, देखिए फ्रेंड्स ऊपर जो प्रश्न आपको बताया है वो माध्यिका था, यहाँ पे माध्य, तो माध्य जब निकालना होगा तो देखिए यहाँ पे लिखिएगा माध्य, और माध्य बराबर फार्मूला होता है कि सभी पदों का योग, यानी कि यहाँ पे जो दिया है इसका योग कीजिए, यानी तीन प्लस चार प्लस छः प्लस एक कीजिए और बटा के पदों की संख्या कितना दिया है, एक दो तीन चार, यानी चार से यहाँ पे भाग दे दीजिए। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका माध्य कितना दिया है पाँच, तो माध्य की जगह पाँच रख लीजिए और इसको जोड़ लीजिए। देखिए चार छः दस तीन तेरह, तेरह प्लस यक्स और बटा के चार, अब चार का इधर तिर्यक गुणा करेंगे, देखिए चार का गुणा करें चार पाँचे बीस हो जाएगा और यहाँ पे तेरह प्लस यक्स, अब तेरह को पक्षांतर कर लीजिए तो देखिए ते बीस, तेरह को इधर लाएंगे माइनस तेरह होगा और बराबर यक्स, अब बीस में से तेरह घटा देंगे कितना बचेगा सात, तो यक्स का मान कितना आया आपका सात आया और यही आपका आंसर होगा। अब ऑप्शन में देख लीजिए सात कहाँ पे दिया है, तो सात देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे है आपका, तो इसका सही जवाब आपका होगा सात। देखिए फ्रेंड्स आपका तीसरा नंबर का सवाल है, देखिए तीसरा नंबर का सवाल क्या है फ्रेंड्स कि एक बेलन, ठीक है, देखिए यहाँ पे बेलन है और शंकु की ऊंचाई तथा त्रिज्या बराबर, यानी बेलन की ऊंचाई और शंकु की दोनों की ऊंचाई और त्रिज्या क्या बराबर है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका आर और एच दोनों का बराबर है, आर बराबर एच है, तो कह रहे हैं उनके आयतनों का अनुपात होगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ बेलन का आयतन लिखिए, देखिए बेलन, बेलन का आयतन अपान, ठीक है, इसी प्रकार शंकु का आयतन लिख लीजिए, शंकु का आयतन। फ्रेंड्स आप बस देखते रहिए, एकदम सिंपल भाषा हम सभी को समझाएंगे। अब यहाँ बेलन का आयतन का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच और शंकु का आयतन होता है कि एक बटा के तीन पाई आर स्क्वायर एच। अब देखिए फ्रेंड्स पाई से पाई कट जाएगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ से आपको क्या होगा यस से एच कट जाएगा, यहाँ दोनों बराबर भी दिया है। अब यहाँ पे देखिए कि एक बटा के तीन हो रहा है तो तीन कहाँ पे चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो तीन बटा के एक हो जाएगा। इसमें अनुपात पूछ रहा है तो अनुपात लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, तीन अनुपात एक लिखेंगे। तो इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स, तीन अनुपात एक। देखिए ऑप्शन में देख लीजिए, देखिए आपका ऑप्शन क्या है, बी सही है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये सब प्रश्न एकदम सिंपल भाषा लग रहा होगा, एकदम सिंपल भाषा में समझा रहे हैं, ठीक है। वीडियो बस अब क्या कीजिएगा, अंत तक बस एक बार देख लीजिए, सभी कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। इसमें सभी प्रकार के प्रश्न लिए गए हैं, सभी चैप्टरों से लिए गए हैं फ्रेंड्स, और यही बोर्ड के एग्जाम में हूबहू प्रश्न आएगा। आप बोर्ड का पेपर देखिएगा, एकदम सेम टू सेम प्रश्न फंसेंगे। देखिए आपका चौथा नंबर का सवाल है, यदि एक वृत्त का परिमाप, ठीक है, देखिए यहाँ परिमाप है और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है तो उस वृत्त की त्रिज्या होगी। यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए आपका जो है वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल दोनों का बराबर है। देखिए परिमाप यानी वृत्त के यहाँ पे एक बार लिख रहे थे वृत्त, और वृत्त का क्या है आपका परिमाप और इसी का आपका क्षेत्रफल, क्षेत्रफल दोनों बराबर हैं। देखिए फ्रेंड्स, वृत्त का जब आप परिमाप देखेंगे तो इसका फार्मूला होता है टू पाई आर होता है और क्षेत्रफल का फार्मूला पाई आर स्क्वायर होता है। देखिए पाई से पाई काट दीजिए और एक आर से एक आर कट जाएगा तो आपका दो आर बराबर कितना हो जाएगा, दो। तो इसमें आप ऑप्शन देख लीजिए और यहाँ पे पूछा है वृत्त की त्रिज्या ही पूछा है तो वृत्त की त्रिज्या दो आ रहा है, तो दो यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा। फ्रेंड्स देखिए यहीं पे आपका प्रश्न एक और पूछ सकता है कि त्रिज्या की जगह पे व्यास लिख सकता है, तो व्यास यदि निकालना रहेगा तो यहाँ से क्या निकालें, दो गुणे आर होता है तो कितना हो जाएगा टू आर. अब आर का मान जो दिया रहेगा वहाँ पे गुणा करके, जैसे आर का मान यहाँ पे क्या है दो आया है तो दो गुणे दो कर देंगे तो कितना हो जाएगा चार। तो प्रश्न ये भी पूछ सकता था कि यहाँ पे त्रिज्या पूछा है, आपसे व्यास पूछेगा तो व्यास कितना हो जाएगा चार, और त्रिज्या पूछा है तो कितना हो जाएगा आपका दो होगा। ठीक है, चलिए आपका अगला सवाल देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए आपके सामने अगला सवाल है कि एक त्रिभुज जिसमें ए बी का मान आठ सेंटीमीटर है तथा रेखाखंड A B dash equal to तीन बटा के चार ए बी भाग प्राप्त करने के लिए रेखाखंड ए बी को किस अनुपात में विभाजित करेगा। अब फ्रेंड्स इस सवाल को आप ध्यान से समझिए। देखिए यहाँ पे ए बी डैश दिया है, ए बी डैश बराबर है तीन बटा के चार ए बी है, ठीक है। यहाँ पे तीन बटा के चार रखिए, यहाँ ए बी का मान कितना दिया है आठ दिया है, तो गुणे आठ कर लीजिए। ठीक है, देखिए चार के हम चार, चार दूना के आठ और तीन दूना के कितना हो जाएगा छः। अब देखिए फ्रेंड्स ये ए बी एक रेखा है, ठीक है, यहाँ पे समझाते हैं आपको। देखिए ए बी क्या है आपका एक रेखा है और इसका टोटल दिया है कितना आठ दिया है, यहाँ से लेके यहाँ तक आठ दिया है और इसमें से एक रेखा खंड काट लिया जाता है ए बी डैश। देखिए बी डैश यहाँ पे कर लीजिए और ए बी डैश का मान दिया है छः। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपका मान, ये भाग कितना होगा तो आठ में से छः घटाएंगे दो हो जाएगा। इसमें पूछ रहा है कि ए बी को किस अनुपात में बांट रहा है, तो अनुपात देखिए ए बी डैश, देखिए A B dash upon B और बी डैश, ठीक है। यहाँ पे ए बी डैश का मान छः है, यहाँ पे दो है, देखिए दो एक दो, दो तीन छः, तीन बटा के एक आया, अनुपात में लिखना रहेगा तीन अनुपात एक। इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स, तीन अनुपात एक होगा। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि तीन अनुपात एक कहाँ पे है। देखिए इसका सही जवाब होगा ए होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। आपके सामने अगला सवाल है त्रिकोणमिति से है कि टेन एक बटा करोड़ दो करोड़ तीन तथा टेन बी का मान दिया है करोड़ तीन, तो टेन ए प्लस बी का मान होगा। अब ए प्लस बी का, अब देखिए फ्रेंड्स आपको टेन एक बटा कड़ी यहाँ पे देखिए ए है, ठीक है, यहाँ पे ए है, टेन ए का मान दिया एक बटा के कड़ी तीन, तो यहाँ पे टेन देखिए एकदम सिंपल भाषा में देखिए फ्रेंड्स एक बटा कड़ी तीन। अब देखिए फ्रेंड्स टेन ए एक बटा कड़ी तीन का मान कितना होता है टेन के रूप में, तो देखेंगे आप टेन साठ, सॉरी दोस्तों तीस अंश का मान होता है, टेन से टेन हटेगा तो ए का मान कितना आ जाएगा तीस अंश आ जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार टेन बी का दिया है यहाँ पे, टेन बी बराबर करड़ी में तीन दिया है, यहाँ पर टेन बी करेंगे इस तरह। अब बताइए कि टेन के रूप में कड़ी तीन किसमें होता है, तो टेन साठ अंश का मान होता है, तो यहाँ पर टेन साठ रख रहेंगे, यहाँ टेन से टेन हटेगा तो बी बराबर कितना हो जाएगा साठ अंश, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पूछा क्या, टेन ए प्लस बी पूछा है, यहाँ पे रख सकते हैं टेन ए प्लस बी। देखिए यहाँ पे टेन ए प्लस बी, यहाँ टेन लिखेंगे, यहाँ ए का मान कितना आया है फ्रेंड्स, देखिए ए का मान आया आपका तीस, तो यहाँ पर तीस रखेंगे, और प्लस बी का मान कितना आया साठ, तो साठ रखिए। अब जोड़ दीजिए टेन साठ और तीस कितना हो जाएगा नब्बे, और टेन नब्बे अंश का मान कितना होता है फ्रेंड्स अनंत होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा अनंत। इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स अनंत होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इस प्रश्न का आप यदि जीरो लगा देंगे, ऐसे लगा देंगे गलती हो जाएगा, तो टेन आपको हल करके सिंपल भाषा में समझा रहे हैं कितना आया आपका अनंत आया। अब फ्रेंड्स देखिए अब ऐसा सवाल जो आता है आपके सामने, तो इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। जब भी फ्रेंड्स देखिए कोसेक बयालीस अंश दिया है, सेक अड़तालीस अंश दिया है, जब इस प्रकार का सवाल है ना, देखिए इसको एक बार जो अंक दिया है जैसे बयालीस अड़तालीस, इसको जोड़ के आप एक बार देख लीजिएगा कि नब्बे आ रहा है कि नहीं। यदि नब्बे आएगा तो इसका एकदम रट लीजिए कि इसका मान हमेशा एक होता है। देखिए आठ दो दस और चार चार आठ एक नौ, नब्बे हो रहा है दोनों का। जब इस प्रकार से आएगा तो ऑप्शन में यानी बहुविकल्पीय में रहेगा, तो इसको लगाने की आपको आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट आप एक आंसर लगा दीजिए, हमेशा एक ही सही होता है। लेकिन फ्रेंड्स आपको इस सवाल को समझना कि आ कैसे रहा है, तो देखिए यहाँ पे लिख के आपको समझाते हैं कि ये सवाल कैसे, ट्रिक से डायरेक्ट इन दोनों को जोड़िए, यदि नब्बे आ रहा है डायरेक्ट काट के एक आंसर आ जाएगा। लेकिन जब इस सवाल को समझना रहेगा तो कैसे समझेंगे, तो देखिए यहाँ पर लिखा है, कितना लिखा है कोसेक, कोसेक बयालीस अंश। फ्रेंड्स देखिए आप सभी को समझा रहे हैं तो समय लग रहा है, लेकिन आप इस ट्रिक को बस समझ जाएंगे ना कैसे हम लगा रहे हैं, तुरंत आप बहुत कम समय में तुरंत सवालों का आंसर देते रहेंगे, ठीक है। देखिए अब कोसेक बयालीस है तो हम क्या लिख सकते हैं, आप कोसेक यहाँ से हम नब्बे में से यदि हम अड़तालीस घटा दें तो कितना हो जाएगा बयालीस ही होगा आपका, नब्बे में से यदि अड़तालीस घटाएंगे तो बयालीस आएगा। अब यहाँ पे सेक रहने दीजिए, सेक अड़तालीस। अब फ्रेंड्स आपको फार्मूला इसका पता होगा, कोसेक नब्बे माइनस थीटा, आप क्या लिख सकते हैं सेक थीटा, यानी सेक अड़तालीस हो जाएगा और बटा के सेक अड़तालीस तो पहले से है, सेक अड़तालीस, यहाँ से ये कटेगा तो कितना आ गया एक। तीसरी को आप डायरेक्ट लगा सकते थे, ट्रिक के माध्यम से हम आपको पहले समझा दिए हैं, ठीक है। देखिए इस प्रकार सवालों से आप सिंपल भाषा में लगा लिए। चलिए अब आपका अगला सवाल बताते हैं आपको। आपका आठवां नंबर का सवाल है कि बिंदु पाँच कमा जीरो माइनस बारह कमा जीरो के बीच की दूरी होगी। देखिए फ्रेंड्स जब इस प्रकार सवाल दे तो आप ट्रिक कैसे लगा सकते हैं। जब इस तरह देखें, देखिए आपका ये यक्स मान लीजिए वन है, ये वाई वन है, ये यक्स टू है, ये वाई टू है, इसको ट्रिक से लगाना रहेगा। देखिए इधर भी जीरो वाई का मान जीरो, इधर वाई टू का मान जीरो है, और यक्स और यहाँ पे यक्स वन यक्स टू का मान देगा, तो इसे डायरेक्ट आप क्या कीजिएगा इसका वर्ग कर लीजिएगा, पाँच का वर्ग पच्चीस हो जाएगा और प्लस बारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस हो जाएगा, इसको जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा आपका एक सौ उनहत्तर होगा। फिर इसका वर्गमूल निकाल दीजिए, जब वर्गमूल निकालेंगे तो कितना आएगा तेरह। देखिए तो कितना हो जाएगा आपका ऑप्शन सॉरी दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन लिखने में मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे आपका कितना होगा तेरह, ठीक है, एक ऑप्शन तेरह बना लीजिए, ठीक है। देखिए इसलिए कि पाँच चार नौ चार दो छः एक सौ उनहत्तर हो गया, एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल कितना होता है तेरह, तो यहाँ पे तेरह ऑप्शन में नहीं था, गलती हो गया था, सॉरी इसके लिए ऑप्शन बनाते समय। अब देखिए यहाँ पे ये तो था कि आप इस तरह चुटकियों में लगा लिए, लेकिन फ्रेंड्स इस सवाल को आपको लगाना रहेगा तो लगाएंगे कैसे। देखिए अब दूरी का फार्मूला होता है कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी फार्मूला होता है करड़ी में यक्स वन का स्क्वायर, सॉरी दोस्तों दूरी के देखिए फिर से बताते हैं, दूरी पर होता है करड़ी में X one minus X two का whole square, Y one minus Y two का होल स्क्वायर, ठीक है। अब चलिए मान रख लेते हैं। देखिए यक्स वन का मान कितना आया है पाँच, ये देखिए माइनस एक्स टू का मान माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा आपका प्लस बारह हो जाएगा, और यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, प्लस वाई वन का मान जीरो है और वाई टू का मान भी जीरो है। देखिए और कितना हो जाएगा तेरह, तेरह का स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे जीरो होगा। अब यहाँ पे तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल कितना आया तेरह आ गया, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स इसीलिए बता रहे थे कि आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं ट्रिक के माध्यम से, यदि सवाल को आपको अच्छे प्रकार से लगाना है तो इस प्रकार फार्मूला लिख के भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए नौवें नंबर का सवाल देखते हैं। देखिए यहाँ पे नौ नंबर का आपका सवाल है, दो समरूप त्रिभुजों में संगत भुजाओं भुजाएं नौ संबंध या नौ अनुपात चार के अनुपात में है, इन त्रिभुजों के क्षेत्रफल में। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स पूछा क्या है, यहाँ भुजाओं का अनुपात दिया है, क्षेत्रफलों का अनुपात पूछे और दोनों त्रिभुज क्या हो समरूप हो, तो इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। बस क्या कीजिए कि नौ अनुपात चार है, देखिए नौ तो बटा के चार लिख सकते हैं, और जब क्षेत्रफल पूछे तो बस इसी का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए नौ नवा इक्यासी होगा और चार चौक को सोलह होगा, ठीक है। तो इक्यासी, अब अनुपात में लिखना होगा तो कैसे लिखें, इक्यासी अनुपात सोलह। देखिए कितना सिंपल है, इसका राइट आंसर होगा सी। अब चुटकियों में लगाएंगे फ्रेंड्स, दो सम, देखिए यहाँ पे दो समरूप त्रिभुज दे और भुजाओं का अनुपात दिया है तो क्षेत्रफलों का अनुपात पूछेगा, तो ये जो अनुपात है नौ का स्क्वायर कर दे, नौ नौ इक्यासी हो जाएगा, चार का स्क्वायर चार चौको सोलह हो जाएगा, ठीक है। आप इन ट्रिकों को समझेंगे तो बहुत कम समय में बोर्ड के एग्जाम में आप प्रश्नों को हल करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए आपका अगला सवाल है कि समीकरण पाँच एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस दो इक्वल टू जीरो के मूलों का योग होगा, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा है आपका मूलों का योग, देखिए आप इन मूलों का योग, मतलब मूल जो होते हैं हम दिखाते हैं अल्फा और बीटा से। देखिए A X one plus B, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, बी एक्स प्लस सी, यहाँ एक्स वन हटा बराबर जीरो। जब इस प्रकार का द्विघात समीकरण देता है तो इसमें मूलों का योग यानी अल्फा प्लस बीटा जो होता है माइनस बी बटा के ए होता है, ठीक है। और अल्फा इंटू यानी मूलों का गुणनफल क्या होता है सी अपान ए होता है, इसको याद रखिए फार्मूला। लेकिन यहाँ पे पूछा है फ्रेंड्स मूलों का योग, देखिए अब यहाँ पे माइनस पहले से है, ये बी का मान क्या है, देखिए एक्स स्क्वायर ये ए का मान है और ये बी का मान है, ये सी का मान है, ठीक है। यहाँ पे पूछा है आपका बी बटा के, यहाँ पे माइनस लगे, बी का मान कितना है माइनस, तो ये माइनस पहले से देखिए माइनस तीन अपान ए का मान कितना है पाँच है, तो ये कितना हो जाए माइनस माइनस प्लस तीन बटा के पाँच। अब यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन में कौन सा है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं तीन बटा के पाँच आपका आ रहा है मूलों का योग, तो इसका ऑप्शन देख लीजिए तीन बटा के पाँच इस तरह। और डायरेक्ट फ्रेंड्स लगाना रहता डायरेक्ट यहीं पर लगा सकते थे, यहाँ पे ए बी सी लिख लेते और मूलों का योग का फार्म, मूलों का योग का फार्मूला जानते थे माइनस बी बटा के, तो माइनस माइनस प्लस तीन बटा के पाँच डायरेक्ट कर सकते थे, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला सवाल है कि समीकरण यक्स माइनस दो वाई बराबर दो का कौन सा एक हल हो सकता है। देखिए फ्रेंड्स, जब इस प्रकार से सवाल दे और इसमें इस प्रकार से यक्स वाई यक्स वाई का मान दे, तो इसमें से क्या करेंगे, जो ऑप्शन में यक्स का मान दिया है वाई का मान दिया है, तो इसमें यक्स वाई का मान रख के देखेंगे दो किसमें आ रहा है, कौन सा मान रखने पे दो आ रहा है, जिसमें दो आपका आएगा वही सही हो जाएगा। चलिए पहले ऑप्शन को हम रख के देखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा है आपका कि यक्स माइनस दो वाई बराबर दो, यहाँ यक्स का मान पहले छः लिख लेते हैं, माइनस दो गुणे वाई की जगह कितना है दो है, दो रख लीजिए, और बराबर हमको कितना लाना है दो लाना है। देखिए छः मान दो दूना के चार बराबर दो, छः में चार गए दो और दो, यानी जब जिस मान पे दोनों मान बराबर होगा वही आंसर आपका सही होगा। तो इसका सही जवाब तो आपको पहले मिल गया, यदि पहला नहीं मिलता तो आप इसी तरह दूसरा तीसरा रख के हल करके तुरंत देख लेते कि कितना हो रहा है। तो इस प्रकार से आप सिंपल भाषा में रख के तुरंत हल कर सकते हैं। आपके सामने ये अगला सवाल है, देखिए बारहवें नंबर का सवाल है कि यदि 26 और 126 का लघुत्तम समापवर्तक 126, तो आपको महत्तम समापवर्तक पूछ रहा है। देखिए फ्रेंड, जब इस प्रकार का सवाल दे, देखिए आप यहाँ पे क्या करेंगे कि ये दो संख्या है ना, दो संख्या का लघुत्तम समापवर्तक 126 आया, महत्तम समापवर्तक पूछ रहा है। तो देखिए यहाँ पे आपको पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर ल स गुणे म स कर लीजिए, म स। अब ट्रिक भी बताएंगे, देखिए कैसे करेंगे। यहाँ पे देखिए 26 है और गुणा सेकेंड वाला कितना 126 है बराबर ल स कितना 126 और गुणे म स पूछ रहा है यहाँ पे। अब यहाँ से क्या करेंगे, देखिए आप 26 गुणे 126 इसको पक्षांतर करेंगे तो क्या बटा में आएगा 126 और यहाँ पे है आपका म स। देखिए 126 से 126 कट गया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका 26 होगा। महत्तम समापवर्तक, यानी महत्तम समापवर्तक कितना आया फ्रेंड्स छब्बीस आया, तो इसमें आप देख सकते हैं छब्बीस कहाँ पे। देखिए फ्रेंड्स, जब दो संख्या इस तरह दे उसमें से एक संख्या लसा या मसा देता है और अगला वाला पूछता है लसा या मासा दोनों में से कोई एक, तो आप क्या किया डायरेक्ट एक संख्या से एक संख्या काट दिया, यानी कि गुणा करके डायरेक्ट इस संख्या से भाग दे के काट दीजिएगा। वही किए हैं हम, यानी पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लघुत्तम समापवर्तक गुणे महत्तम समापवर्तक, ये इसका फार्मूला होता है। इसी सवाल पे आप आसानी से इस सवाल को लगा सकते हैं, ठीक है।
आपके सामने ये तेरह नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे। अब यहाँ पे सवाल में क्या कर रहा है कि समीकरण x square plus x plus one upon चार इक्वल टू ज़ीरो दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्या है आपका जीरो है का हल होगा। अब इसका हल देखना है तो देखिए फ्रेंड्स, आप इसका गुणनखंड करके भी हल कर सकते हैं, लेकिन जब बहुविकल्पीय में देखा, बहुविकल्पीय में ये सवाल आता है तो इस सवाल को आप ट्रिक से कैसे हल करेंगे। देखिए आपको क्या करना है, बस यहाँ पे क्या करना है, जैसे एक बटा के दो है, एक है, माइनस एक है, माइनस एक बटा के दो, जो ये मान दिए हैं आपका यक्स का मान दिया होता है। तो आप क्या कीजिए कि यहाँ पे यक्स का मान एक बटा के दो, एक, माइनस एक, माइनस एक बटा के दो रख के हल करके देखेंगे, यदि जिस पे यह मान जीरो आएगा वही उसका हल होगा। तब फ्रेंड्स क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे प्लस प्लस जब रहेगा ना तो आप माइनस वाला मान रखिएगा हमेशा। जब प्लस प्लस यहाँ पे दोनों जगह प्लस रहे और द्विघात समीकरण दिया हो तो यहाँ पे हमेशा क्या रखिएगा, माइनस वाला मान रख के हल करके देखिएगा। चलिए हल करके देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जब यहाँ पे रखेंगे यक्स क्या है तो माइनस एक बटा के दो का स्क्वायर कर लेंगे, प्लस यक्स की जगह क्या रखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे यक्स का मान रख लिए माइनस एक बटा के दो है, ठीक है, प्लस यहाँ पे कितना एक बटा के चार है बराबर जीरो। इसको हल करके देखिए, मान रखे, देखिए एक का स्क्वायर एक और दो दुना के चार हो जाएगा, प्लस इसका क्या माइनस एक बटा के दो होगा, प्लस एक बटा के चार होगा और बराबर आपको लाना है जीरो। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक बटा के चार, एक बटा के चार बराबर है, हर बराबर हो तो अंश को जोड़ दीजिए, यानी कि एक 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 और एक कितना दो बटा के चार हो जाएगा, प्लस माइनस एक बटा के दो। देखिए दो एक दो, दो दूना के चार हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक बटा के दो रखेंगे, जब यहाँ पे माइनस, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जब ये माइनस है तो कोष्टक के बाहर प्लस होता है, अंदर का चिन्ह नहीं बदलता है, तो ये माइनस एक बटा के दो और एक बटा के दो, एक बटा के दो में से घटाएंगे कट जाएगा तो जीरो आ जाएगा। और आपको लाना कितना था फ्रेंड्स, जीरो ही लाना था। जिस मान पे जीरो आएगा वही मान आपका हल होता है। तो इसमें सही जवाब क्या होगा आपका बी होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप ट्रिक के माध्यम से सवाल को हल कर सकते हैं। फ्रेंड्स इसके अलावा इसका क्या तरीका था कि आप गुणनखंड करते हुए यहाँ से यक्स का मान ज्ञात करते हो, आप उस प्रकार से भी लगा सकते हैं। उसमें लगाने से क्या होगा, थोड़ा सा समय लगेगा, लेकिन इस जो ट्रिक बता रहे हैं आपको इससे लगाएंगे तो बहुविकल्पीय प्रश्न जो होगा आपको बहुत आसानी पूर्वक से हल हो जाएगा। बस इसमें क्या करना है कि यहाँ से कोई एक मान उठा कर रखिएगा, जिस पे ये मान जीरो के बराबर आएगा वही आपका हल होता है। और इसके अलावा यदि गुणनखंड से आपको आ रहा है तो गुणनखंड से भी आप लगा सकते हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। देखिए ये आपके सामने अगला सवाल है, क्या है आप चलिए यहीं पे इसको हल करके बताते हैं कि one upon x square plus पाँच बराबर दिया एक बटा के नौ है, तो यक्स का मान यहाँ पे पूछ रहा है। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, तो देखिए नौ का गुणा यहाँ पे कर लीजिए, नौ को जब यहाँ पे करेंगे तो नौ होगा बराबर यक्स स्क्वायर प्लस पाँच का करेंगे तो यक्स स्क्वायर प्लस पाँच हो जाएगा। अब पाँच को इधर पक्षांतर कर लीजिए तो नौ माइनस पाँच बराबर यक्स स्क्वायर, नौ में से पाँच जाएगा क्या हो जाएगा चार हो जाएगा यक्स स्क्वायर। यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या करें, दोनों पक्षों का वर्गमूल निकालेंगे। देखिए जब चार का वर्गमूल कितना होता है दो होता है, लेकिन जब वर्गमूल निकाला जाता है तो हमेशा प्लस माइनस में आता है फ्रेंड्स, यही ध्यान देना है। तो यक्स का मान क्या होगा प्लस माइनस दो, तो इसका सही जवाब आपका होगा प्लस माइनस दो होगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं।
आपका पंद्रह नंबर का सवाल है कि माइनस दो कामा तीन किस चतुर्थांश में, अब यहाँ चतुर्थांश से संबंधित प्रश्न पूछ दिया। देखिए फ्रेंड्स, चतुर्थांश से सवाल लगाना होगा तो ऐसे लगेगा, ये पहला चतुर्थांश होता है, ये सेकेंड वाला होता है, ये थर्ड होता है, ये फोर्थ होता है। पूरा कंसेप्ट सीख लीजिए। इसमें प्लस प्लस होता है, ठीक है, इसमें माइनस प्लस होता है, इसमें आपका माइनस माइनस होता है, ठीक है, इस वाले में थर्ड वाले में माइनस माइनस होता है, यहाँ पे आपका क्या होता है, प्लस और माइनस होता है। देखिए अब इसको देख लीजिए किस चतुर्थ माइनस प्लस कहाँ पे आपका माइनस प्लस यहाँ पे देखिए माइनस है, फिर इसके बाद यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं तो प्लस रहता है, तो माइनस प्लस आ गया, तो किस चतुर्थांश में आ गया, सेकेंड वाला में, यानी दूसरा चतुर्थांश में होगा, तो इसका सही जवाब होगा दूसरा चतुर्थांश। आपके सामने अगला सवाल है सोलह नंबर का कि 21 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले, यानी देखिए यहाँ पे आपका त्रिज्या दिया है कितना, आर का मान दिया है 21, ठीक है, सेंटीमीटर तो सेंटीमीटर लिख सकते हैं। वृत्त के किसी चाप द्वारा केंद्र पर बना कोण कितना है, 60 अंश है, तो चाप की लंबाई पूछ रहा है। देखिए चाप की लंबाई जब आपको निकालना है तो चाप की लंबाई यल से दिखाते हैं, यल बराबर जो आपको होगा कि थीटा बटा के 360 गुणे, यहाँ क्या लिखेंगे आप, यहाँ पे दिया इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के किसी चाप द्वारा केंद्र पर बना कोण कितना है, साठ अंश, तो इसका होता है फार्मूला टू पाई आर, यानी परिधि लिखेंगे, परिधि वाला फार्मूला। यहाँ थीटा का मान कितना है, साठ है, तो साठ और बटा के तीन सौ साठ लिखिए और गुणे दो गुणे पाई का मान कितना है, बाईस बटा के सात, और आर का मान कितना है, इक्कीस है, तो इक्कीस रख लीजिए। अब इसी को गुणा कर लीजिए, देखिए जीरो से जीरो, छः के छः, छः छः के छत्तीस हो जाएगा। देखिए सात के सात, सात तिरी के इक्कीस, देखिए तीन के तीन, तीन दुना के छः और दो से दो कट जाएगा, तो आपका कितना बच रहा है, सिर्फ बाईस बाईस बच रहा है, तो बाईस हो जाएगा और बाईस सेंटीमीटर हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे आपका क्या आ रहा है कि चाप की लंबाई कितना है आपका, बाईस सेंटीमीटर, तो इसका सही जवाब होगा आपका डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, बाईस सेंटीमीटर। आपका अगला सवाल है सत्रह नंबर का। देखिए सत्रह नंबर का क्या है, यदि यक्स टेन पैंतालीस अंश का साठ अंश साइन साठ अंश काट साठ अंश, तो यक्स का मान यहाँ पे पूछ रहा है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे है यक्स गुणे टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, एक होता है। कास साठ अंश का मान कितना होता है फ्रेंड्स, तो इसका मान होता है एक बटा के दो होता है। साइन साठ अंश का मान कितना होता है, करड़ी में तीन बटा के दो होता है। अब काट साठ अंश का मान कितना होता है, एक बटा करड़ी में तीन होता है। ये मान याद रहना चाहिए, यदि मान याद रहेगा तभी आप हल कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे आप बहुविकल्पी में देखिए करड़ी तीन से करड़ी तीन आपको कट जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा यक्स बटा के दो हो जाएगा, यक्स के गुणा करेंगे, यहाँ पे कितना बचा एक बटा के दो, और दो से दो कट जाएगा, तो यक्स का मान कितना आ जाएगा एक। और सिंपल तरीका से आप लगा लीजिए, यक्स का मान कितना आ गया एक, और ऑप्शन में देखिए कि एक कहाँ पे है, ए वाला है, तो इसका सही जवाब आपका होगा ए, ठीक है, यानी एक होगा। चलिए यहाँ पे सवाल देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया है आपका अट्ठारह नंबर का सवाल कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, ठीक है, अभाज्य संख्या से हर साल बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पूछता है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है।
देखिए फ्रेंड्स, अभाज्य संख्या वे संख्याएं होती हैं जो स्वयं से कटती हो, तो ऐसी संख्या क्या बोलते हैं, अभाज्य संख्या। अब इसमें दो होता है, तीन होता है, पाँच होता है, सात होता है, ये सब अभाज्य संख्या डॉट डॉट अनंत तक इस तरह रहता है। इसमें सबसे छोटी अभाज्य संख्या पूछे तो हमेशा उसको याद रखिएगा, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होता है आपका, दो होता है। तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या कितना हुआ, दो। आपके सामने अगला सवाल है, देखिए यहाँ पे देख सकते हैं उन्नीस नंबर का कि करड़ी दो है, यानी करड़ी दो को हम क्या कहते हैं, परिमेय संख्या बोलेंगे, अपरिमेय बोलेंगे या प्राकृतिक संख्या बोलेंगे या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स करड़ी दो हो, करड़ी तीन हो, करड़ी सात हो, ठीक है, करड़ी पाँच आए, कुछ भी आए, यदि ये करड़ी में आता है और जो अभाज्य संख्या जैसे तीन सात पाँच करड़ी में ग्यारह, ठीक है, जिसका हम वर्गमूल नहीं निकाल सकते हैं, वो क्या होता है, एक अपरिमेय संख्या होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, अपरिमेय। फ्रेंड्स आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि करड़ी चार को हम क्या कहेंगे, ठीक है, करड़ी चार को क्या कहेंगे, परिमेय कहेंगे, अपरिमेय कहेंगे, दोनों में इसको क्या कहेंगे, इसको आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपका है बीस नंबर का है कि द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस छः बराबर जीरो की घात है। यानी इसमें जब घात बताना रहेगा तो देखिए फ्रेंड्स, जब भी द्विघात दे या तीन घात वाला दे दे या कुछ भी दे, उसमें देखेंगे जो ये दिया रहेगा इसमें यक्स पे सबसे बड़ा घात क्या है। तो यहाँ पे देखिए जब यक्स पे देखेंगे सबसे बड़ा घात क्या है आपका, दो है, तो इसका सही जवाब आपका हो जाएगा दो। देखिए इस प्रकार जब भी देगा और घात उसमें पूछेगा घात क्या है, तो इसमें देख लीजिएगा सबसे बड़ा घात यक्स पे क्या है, तो वही आपका आंसर हो जाएगा। तो इसका सही जवाब होगा आपका दो। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका बीस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं और यही आपके पेपर में छपेंगे फ्रेंड्स। ये देख लीजिएगा, आप पेपर दे के आइएगा और इस वीडियो के देख के मिलाएगा कि जो हम आपको ये सीरीज करवा रहे हैं उसमें आपके कितने प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आ रहे हैं, ठीक है। और आपको स्क्रीनशॉट करके भी दिखाएंगे कि आपको जो हम प्रश्न करवाए हैं उनमें से कितना प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में फंसा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।